उप्राचिफाल ने जहु कश्मीर के बजट की सरहाना सवालिया निशान लगाने वालों को आत्ममंधन की दी सलाहा पुझी पर पुझी कर्थ व्याई कम होने पर मुखे सचिव ने रखा अपना पक्ष जी एमसी में किद्नी ट्रांस्प्लांट की प्रभल हुई संभावना केंद्रे की तीन सदस्य टीम ने चांती तैयारियां जल्द हरी छंडी मिलने की जताई जा रही उमेड भाश्पा की खिलाफ जमो में फिर हुआ जोरदार प्रदर्शन बी एस एफ और सी आए एस एफ अभ्यार्थियों का खुटा गुत्ता बाटर बेटालियन की अभ्यार्थी भी लगा रहे धोखे का आरो जमो कश्मीर की खास ख़बरे देख रहे हैं आप सब और मैं हूँ आपके साथ पलवी जमवाल तो चले शिरवात करते हैं जमो कश्मीर की खास ख़बरों की उप्राजपाल मनोत सिन्हा ने जमो कश्मीर के लिए जारी के गए वितवर्ष 2022 और 2023 के बजट की सरहाना की है उप्राजपाल ने कहा है कि ये बजट लोगों की सरूरतों और अकांगशाओं का पूरा करने वाला बजट है और जमो कश्मीर के विकास सिम्रिधी और यहां की शान्ती की प्रतिभदता को भी धोराता है जमो में आज एक प्रेस कॉन्फरेंस के दोरान उन्होंने जमो कश्मीर को ये सौगात देने के लिए केंद्र सरकार का आभार जताती हुए ये बात कही उन्होंने कहा कि जो लोग इस बजट पर सवालिया निशान लगा रही हैं उन्हें इस पर आत्म मन्खन करने की जरूरत है उपराजपाल ने जमकश्मीर के पुर्वराजपाल सत्यपाल मलिक द्वारा लगाए गए कुछ आरोपों के सम्बंद में पूछे गए सवाल के जवाब में कहा है कि इसकी जांच की जिम्मेदारी CBI को दी गई है और जांच के बाद ही दूद का दूद और पानी का पानी हो उधर बजट की पूजिगत व्याए कम निर्धारित किये जाने संबंदी सवाल पर मुख्य सचेव वी के महता ने सरकार का पक्ष रखा बजट के बारे में तो 22 थेजिस का बजट यू है यह जम्मु कस्मीर की अवाम की जरूरतों और आकांच्छाओं को नीट्स एंड अस्पिरेशन्स को पूरा करने वाला है और जम्मु कस्मीर प्रसासन की जो प्रतिबधता है पीस को लेकर के प्रागर्ड़िस को लेकर के प्रस्परिटी के लेकर के उस संकल्प को भी दोहराता है प्राथमिक रूप से अगर कहा जाए तो ये ग्रोथ और ये इंतिट बजट है और सभी पहलूओं का ध्यान रखते हुए एक तारता में बैठाने की कोजी से बजट में की गई है और अगर इसके लक्ष की बात मैं कर इस बजट का मुख्य लक्ष है अब अनेक लोग है नेक प्रकार की बाते कहते हैं कुछ भ्रहम भी फैलाने की कोशिस होती है लेकिन मुझे लगता है कि अब उनको आत्म मन्थन और रात में चिंतन करने की जरुवत है जिस दिन लोग सभा में बजट पारित हुआ उस दिन म और जम्मू कस्मीर में दुरुट गती से परिवर्तन करने वाला है और यहां की एकॉनमी को भी आने वाले दिनों में डबल करने वाला है प्रदानमंद्री जी दौरा उपलद कराई गई जो यह रिकार्ड धन्रास है यह हम आपको भरुसा देना चाहते हैं कि बिना किसी भेदभाव के जम्मू कस्मीर की सवाकर नागरिकों के कल्यान के लिए उनकी आकांच्छाओं और जरूर्तों को पूरा करने के लिए समाव कि पहले जो राजेपाल थे सब्पाल मलिक साथ पिछले दिनों मीडिया में खबर चप उनके हवाले से चपी थी और इस पर हम सब में सोचा कि दूद का दूद और पानी का पानी हो जाए अगर एक किसी बड़े पत पर बेखे वी वेक्ती ने कोई बात कही है तो देस्क में सबसे जो विश्वसनी संस्ता है जाज के मामले में हमने संतुती भेंजी है सी बी आई को कि इन दोनों प्रक्रों की जाज की जाए और जाज के बात पता लगेगा और दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा पूरी ट्रांस्पेरेंसी मिलती है 18-19 के पहले कि आपको कोई रिकॉर्ड नहीं मिलेगा आज के दिन में हम लोग यहीं नहीं बोलते हैं कि 50 दर कंप्लीट हो रहे हैं उसके रिकॉर्ड भी हम जनता में लाके दिखलाते हैं तो मेरे सवाल का उत्तर यह है कि रेवन्यू और पहले से बहतर है ए बी उसका उप्योग बहुत बहुत बहतर है जमो के GMC हस्पताल में चल्द ही किड्नी ट्रांस्प्लेटेशन शुरू के जाने की संभावनाए अब प्रबल हो गई हैं केंद्रे स्वास्ते मंत्राले की और से नामित डॉक्टरों के तीन सदस्य दल ने आज GMC और सूपर स्पेशलिटी हस्पताल का दौरा कर चमो में किड्नी ट्रांस्प्लेटेशन के लिए की गई तैयारियों का जायसा लिया इस टीम ने कई विभागों का दौरा कर वहां किये गए इंतजामों की समिक्षा की और वहीं पर यूरोलोजी डिपार्टमेंट के हेड डॉक्टर इलियाज ने बताया है कि इस टीम ने जल्द ही हरी जंडी देने का भरोसा भी दिया है और ऐसा होते ही जम्मो में ये सुव कि अगर अगर ने कुछ खामी आँगी चोटी मोटी जो उन्होंने आफ रिकॉर्ड मुझे किया है कि ज्यादा कुछ मुछ किल नहीं है आपके ज्यादा जो जरूरते हैं वह तो आपने पूरी करती है माइनर दर दर जो डिटेल है वह हम बता देंगे आपको और आपको पर हम डिजीज डोनर मतलब कि जहां पर प्रेंड़ पेशेंट हैं उनसे भी किड्नी रिट्रीवल लेने का प्रोग्राम यहां बना रहे हैं तो इस इंस्पेक्शन के बाद हमें लगता है कि हम जल्दी ही अपना ट्रांस्प्लांट प्रोग्राम शुरू कर पाएंगे केंदरे सरकार द्वारा घोशीद के गए बाडर बिटालियन के अभ्यर्थियों के साथ-साथ B.S.F और C.S.F अभ्यर्थियों ने आज एक बाष्पा पर जम कर अपनी भणास निकाली इन अभियर्थियों ने भाच्पा के जमु मुख्याले के बाहर जोरदार प्रदर्शिट करते हुए पार्टी नेताओं को उनके द्वारा किये गए वादा याद दिलाएं हैं और BSF और CISF अभियर्थी जहां लिखित परिक्षा पास करने के बावजू जोईनिंग को तरस रहे हैं महीं पर बॉर्टर बैटालियन के अभियर्थियों की लिखित परिक्षा अभी तक ना लिये जाने से इनका गुस्ता साथ व्यासमान पर पहुँच चुका है इन युवाओ ने आरोप लगाया है कि भाश्पा सिरफ शराब के ठेके खोलने में व्यास्त है और इसे देश के भविश्य की कोई चिंता नहीं है लिहाजा लोगों को इसका भहिश्कार करना चाहिए जो हम बॉर्डर बैटालियन और BSF CSI वाले एस्परेंस हैं हम तीन सालों से सर खजल हो रहे हैं BSF वाले जो है वो उनका सब कुछ हो गया मेडिकल फिट है वो उनकी जॉइनिंग नहीं हुए और बॉर्डर बैटालियन वाले जो है सर हमारे तीन साल से रिटन कंड़क्स में किया गया है सर तीन साल हम तीन चार महीने हो गया हमें प्रोटेस्ट करते हुए लेकिन नहीं किसी ने हमारी बात ने सुरी हमारी हमें सिर्फ लॉलीपप दिये जा रहे हमें लारा लगाये जा रहा है और कुछ नहीं बस एलेक्शन के टाइम में बड़ी-बड़ी बाते करते हैं और कुछ नहीं अब इन्होंने हमारी से दूसरे बच्चे इंक्लिवड किये गए सर मैं यह बोलती हूँ 30-35,000 बच्चे ऑलरेडी पहले बॉर्डर बडालियन में फिट हुए है उनका रिटन नहीं हुआ यह दूसरे बच्चे कैसे हमारे से इंक्लिव कर सकते हैं वो कहा टालेंगे यह विकंसी कि months के त्यर्यस्व फास होंगी और बाकी बच्चों पहले मेरे सबच्चे यही अपील है कि लिए जन्ता पार्टी को भाइकॉट करो इनl Som on के न jane जमुकश्मीर टोटली बर्बाद हो चुका है। जब गरों के बार पोस्टर लगे थे की बटो अपनी पत्रियां बेटियां चोड़के चले जाओ। हमें कश्मीर को पाकिस्तान बनाना है तब फारु उदुल्ला साब आप कहां थे। आप कहां थे। महभूबा जी आपके पिता जी मुट्टी खांदान कहा था। आपकी ड्यूटी थी आप मंत्री थे मुके मंत्री थे। आप रक्षक थे आपके हवाले जम्मुकश्मीर दिया था। लेकिन आपने जम्मुकश्मीर के लोगों के साथ विश्वास खात किया। रक्षक ही बक्षक बन गए। मत्रों मेरी आपसे बिंटी ये तीन खांदान नहरु खांदान मुट्टी खांदान अबदुल्ला खांदान तीन तीन चार चार पीडियों से राज कर रहे हैं पहले अबदुल्ला साफ, भड़े अबदुल्ला साफ, फिर फार्प अबदुल्ला साफ, आजका चुपकूप दुल्ला साफ मुक्के मंत्री बन गए अरे इसे पुछिए आपने जम्मु कश्मीर के लिए क्या किया जो केंदर से पैसा आता था, पुल का पैसा आता था, सड़क का पैसा आता था, गरीब की जिन्दिली में परिवर्ट जमुख में नगरोटा के नजदीक आयस सर पेशा इस सड़क हाथसे में, 16 लोग घाल हो गए है ये हाथसा तब पेश आया जब खेरी से निकली एक मिनी बस नगरोटा के पंचगराएं इलाके में सड़क से नीचे उतर गई इस घाथसे में 16 लोग घाल हो गए जोने इलाज के लिए जम्मु के जेम सी हस्पताल पहुँचा आ गया है वही इन घायलों में से दो कोग की गंभीर हालत के मद्धे नजर उन्हें अमरिच सर्श शिफ्ट कर दिया गया और अन्य घायलों का इलाज जारी है और उनकी हालत स्तिर बनी हुई है आरेसपुरा के गाउं भोचपूर में जारीब भागवत कथा सप्ता में काफी संख्या में श्रधालू पहुचकर पुन्ने की भागी में बन रहे है नहीं पर आपको बता दें कि इस कथा के आठवे दिन आज पूर्व मंत्री वे भारतिय जंता पार्टी के प्रदेश पाध्यक्ष शामला चौधरी भी पहुचे और संतो का अश्रवाद दिया इस मौके पर उनके साथ नगरपाली का चेर्मेंट सत्पाल पप्पी और सहीत अन्य गन्माने लोग भी मौजूद रहे और में दो कि अधर बुर्ली बढ़िया की मार्ची प्रिष्ट गरी आदी तारी संगत सारे कुछ किसमल नाजरे के लाके जिए बगवान दा ना सिम्रण दा बगवानी कथा दिया नहीं सारे बैड़ के उसकता नाजलने है नदेखा गाए इससे तरही पड़ा सज्चे रहना ही सारी बवान दा अची पासर मुंद दा रहे प्रोसर और अंतिका परमान मादे प्रमिशनल के यही अरदा प्रेटिक कर रहे हैं स्वामी भी माना है जो सारी संज्चा दा शीरवाद बन्या ले ताकि समाज दी सेवा कर सके लिए तो सारे बुझे लगे इससे तरही बवान दा शीरवाद रहे हैं वही आरसपुरा के गाउ शांतिकुंज आश्रम सत्यवाली नवचरंटी यग्या के आठवे दिन योगिंद्र शास्त्रीजी महाराज ने शुधालूं को अपने प्रवच्छनों से निहाल किया पूर्व मंत्री वे भाष्पा के प्रदेश उपध्यक्ष शामलाल चौधरी भी आज इस यग्ये का हिस्ता बने और इसके आयोजन के लिए मंदिर कमेटे के सरहाना की तो महा माई ने सोचियों की बचैरें दूर दराज नहीं जाड़े जोड़े पूर्शन दर्शने नहीं कार प्याथे दे मिलियां आज शाज़ें शाज्ट्री दी ला किर्पा ज्याद बिस्ती चाहरी संगहते बढ़ी दे नाजी ये परभीटा प्रवेशन होंके शाज्ट्री दीमारा ये सारी संगह लगेगे बेंटी करने के सारे शीरवाद साटे बढ़े देखिए तकि समाई दी सेवा करते देखिए जिननाबी सम tenemos टोड़ासारेग। जो मेरे को तरेको असर क्या इड़ता क्यंसी की थी तो मेरी ते ह्यें गोशी रही जिते हैं भी समाज की जिसочка जुरूर्द थी जिस दी समाज मेझा जा गिता कोशी की ती जिसकी पुरूरा गितागा झाये सेना की 29 राश्ट्र राइफल्स द्वारा बारा मुला में आयो ज़ित हाफ मेरिफन का खिताब शकील एहमददार के नाम रहा करीब 21 किलो मेटर की हाफ मेरिफन में शकील एहमदजार ने पहला मुहमद अश्रफ ने दूसरा और साहिल एहमद गहनई ने तीसरा स्थान हासिल किया इस मेरिफन में 200 युवाओं ने भाग लिया और इसके संपन होने पर विजड़ताओं को सम्मानित भी किया गया मैं आज इंडिया आर्मी का बहुत शुकर गुजार हूँ जिन्हों ने आज यहां पर रेस करवाई हैं जिसमें मैंने पहले दर्जन की पूशन लाई हैं मैं लोगों से ये अपिल करना चाहता हूँ कि वो ड्रग से दूर रहे और सपोर्स में आए हम 29 आरार के खुश शुकर गुजार हैं कि जिन्हों ने यह आर्गनाइज यहां पर की तो यह हमारे लिए एक बहुत अच्छा है आने वाले यूत के लिए नुजवानों के लिए जिसमें हम ड्रग से दूर रह सकते हैं तो मैं चाहता हूँ कि यह ऐसे आर्गनाइज होता रहे हैं यहां पर सेना की दो राश्चर राइफल्स दौरा बढगाम के नारवल इलाके में आयुज़ुद की गई फुटबॉल टूर्नमेंट का खिताब मागाम की टीम ने नाम रहा फाइनल मुकाबले में मागाम की टीम ने बढगाम को दो गोल से शिकस्त दे कर यह टूर्नमेंट अपने नाम की है इस टूर्नमेंट के आयुज़ुद का मकसद युवाओं का रुज़ान खेलों की तरफ बढ़ाने का था ताकि वो नशे से धूर रह सके बहुत जारा यह शुकर गुज़ार है आरा टू का कि जन्हों ने यह टूर्नमेंट इनिकाद किया और हमें यह मोका फराम कराया कि हम यहां खेले और जो मुझुदा जिन्दगी है उससे फारिग होके अपने फिजिकल बाडी पे भी थोड़ा सा दियान दे और यह जो आज के जवान ड्रग्स में मुपतला हुए हैं और उससे बचा के हमें यहां यह कंवर्ट करके डाइवर्ट यहां फूर्बॉल की तरफ करके हमें बहुत मज़ा आता है इनके साथ खेलने के और टूरा मेट में पार्ट्स पेट करना चाहिए ताके हम ड्रग्स वर्ग से हो जाएं खादी वे विलेज इंडस्ट्रीज बोर्ट की और से सौरल कोट में आज एक सरकारी योजनाओं का प्रचार प्रसाइब किया गया इस सम्बंद में वहां आयो जित किये गिए शिवर में बेरोजगार युवाओं के अलावा पूल वसेनिकों को बोर्ड की विभे बेरोजगार बच्चे हैं उनको लोगोदनेनीकी स्कीम बताया जा रही है और ब्रूल के साध हमने को सब को बन स्का सकता है काफी सरे बैनेफिट्स से तो आपको यह स्कॉम्ट करने चाहिए और को पूल में जाना चाहिए और जिसको भी मदद्व दोगरा भ्रामन प्रतिन इधी सभा ने अपना दाइरा भढ़ाने की मुहीम में तेजी लादी है इसे गड़ी में आज सभा की युवा इकाय का कुछ लोगों ने दामन थामा और समाज में रिशी मुनियों के संदेश को के प्रुचार पुसाल का प्रण भी लिया सभा के प्रधान बेद प्रकाश और वरिष्ट सदस्य चंद्र मुहन शर्मा ने इन युवाओं का सभा में तहदिल से स्वागत किया आज युवा ब्रह्मन सभा में नए नौजवान शामिल हुए हैं ये सभी लोग बड़े संस्कारी परिवारों के हैं और जो सभा से इनको दर्म और स्रात्न दर्म के संस्कार मिलेंगे ये मिश्नरी बनके समाज में जाएंगे और सभी जगह बवान परशुराम जी और जो ह पूरा करते हुए ये सभी नौजवान नया खून है नया जोश है ये दिन रात मेंद करके और समाज में जो जागरती है धर्म के प्रती संस्कारों के प्रती जागरती पैदा करेंगे आज पधान चीन को शीरवाद दिया हम सच जो पुराणे लोग हैं को अपना अशीश द भड़ता जा रहा है जमुजिले के परगवाल को खोड से हटाकर अकनूर के साथ जोडने और मेरा मंदारियां वे चौकी चोराहा को खोड से जोडने पर वहां के लोग बेहत गुस्से में हैं यहां पर छम जॉइंट एक्शन कमीटी के बैनर तले लोगों ने आज खोड औ जोड़तार प्रदर्शन किया है क्या कहना है इन लोगों का आई आपको दिखाते हैं जाले के सब्सक्राइब का दिखों मनलों बलाग एड़ा इन्हें से सब्सक्राइब कर आदमी अपना द्रॉजे बंद करिये को इता है मोनों सब्सक्राइब कर रूब तो प्रशाइब के सारी प्राइब में कि दी लिमिटेशन पर प्रफोजल है उसे बापेस लेते हैं अब्र ना जाना जाना भारा और मेरा मंगड्यी जो है वह सो किलो मीटर है तो सो किलो मीटर हमारे लोगों के लिए जाना बहुत ही मुश्किल है दूसरे नंबर पर अगर इन्हें पापुलेशन को जोडना था तो हमारे अज़ाइनिंग जो बलॉक था उसको जोड़ सकते अज्जानिक जो तसील थी जो अज़ियत असके लोगों को हमारे साथ जोड सकते थे क्योंकि वो हमारे नज्दीग था दीसरे नमबर पर फरगौाल को नोने हमसे हटा दिया फरगौाल जो था वो 1947 के साथ खायए हमारे साथ जुड़ा हुआ है तो आज पर गौल को हमसे हटा के उन लोगों के साथ नाइंसाफी की जा रही है तो चलिए अब तक जमू कश्मीर के खास ख़बरों में फिल हाल इतना ही मुझे दीची इजाज़त नमश्कार